Hello friends, welcome back to my channel Archana blogs में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मेरी तबीयत थोड़ी सी ठीक लग रही थी, आपको देख कर के भी लग रहा होगा, आवाज़ से भी लग रहा होगा। तो आज तबीयत ठीक थी तो मुझे खूब मसालेदार सब्ज़ी खाने का मन हुआ और सब्ज़ी मेरे यहाँ कुछ था नहीं तो आँगन में मेरे केले लगे हुए हैं तो मैं तोड़ कर के ले आई एकदम ताज़े ताज़े हरे हरे केले। और ये केला फ्रेंड्स बहुत मतलब इसकी सब्ज़ी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनी थी। ये केले अभी मेरे मतलब मोटे नहीं हुए हैं, पतले हैं, इसकी सब्ज़ी बहुत अच्छी बनी थी। तो अब मैं अपने ज़रूरत के अकॉर्डिंग केले ले ली हूँ और आप अपने ज़रूरत के अकॉर्डिंग ले लीजिएगा। तो फ्रेंड्स हम में से ज़्यादातर लोगों के यहाँ ना केले तो लगे होते हैं, पर उन्हें ना वो सिर्फ़ पका कर के खाना जानते हैं, सब्ज़ी और इसका कुछ बना और बनाना नहीं जानते। तो मेरे चैनल पर पहले से भी केले की सब्ज़ी और केले का कोफ्ता रेसिपी मतलब कि चैनल पर मेरे है, आप अगर देखना चाहते तो वहाँ जा कर के विज़िट कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ केले को जो है ना कि हम बहुत ज़्यादा मतलब मोटा मोटा छिलका नहीं निकालेंगे, ऊपर ऊपर से इसके छिलके निकाल लीजिएगा और उसको अपने मतलब मनपसंद आकार में कट कर लीजिएगा। आप चाहे तो यहाँ चार, बीच में से चार भाग करके थोड़े लंबे लंबे भी कट कर सकते हैं। यहाँ पर हम गोल गोल कट किए थे फ्रेंड, केले इतने ताज़ा थे कि अगर बहुत ज़्यादा छोटे छोटे टुकड़े में कट करेंगे ना तो ये गल जाएँगे और आपके हाथ एक भी केला नहीं लगेगा। तो चलिए के, केले के में डालने के लिए हम मसाला देख लेते हैं। तो यहाँ पर दो प्याज लिए हैं, एक छोटा सा टुकड़ा अदरक का लिए हैं, लहसुन, हरी मिर्च और एक लाल मिर्च लिए हैं। तो फ्रेंड दो प्याज है तो एक प्याज का हम पेस्ट बनाएँगे और एक प्याज तड़के में डालेंगे। तो हम चार लोगों की सब्ज़ी बन रही है, जिसमें बच्चे दो बच्चे हैं तो बच्चे बहुत थोड़ी सी सब्ज़ी खाते हैं मेरे। तो चलिए हम सब्ज़ी बनाते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर ना केले की सब्ज़ी जो बना रहे हैं ना, इसमें टमाटर हम बिल्कुल भी यूज नहीं किए हैं, क्योंकि मुझे केले की सब्ज़ी में ना टमाटर पसंद नहीं है और कोफ्ते में मैं डालती हूँ पर सब्ज़ी में नहीं डालती। अगर आपको टमाटर का टेस्ट बहुत ज़्यादा पसंद होगा तो आप टमाटर डालिएगा, नहीं तो मत डालिएगा। अब बिना टमाटर की सब्ज़ी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगी। तो यहाँ पर हम ले लिए, मेरी कढ़ाई गर्म हो गई थी तो एक तेज़ पत्ता डाल दिए हैं और थोड़ा सा जीरा डाल करके प्याज जो कट किए थे ना फ्रेंड्स, प्याज को भी हमें लंबा लंबा कट करना है, लंबा पतला कट करिएगा, वो बारीक वाले कट नहीं करना है।
इससे क्या है ना, जब हम पतले लंबे आकार में कट करते हैं प्याज को तो हमारे प्याज बहुत मतलब कि जल्दी से वो ब्राउन हो जाते हैं और जो पतले छोटे छोटे रहते हैं वो उतनी जल्दी ब्राउन भी नहीं होते और लंबे में कट करने से सब्ज़ी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो है ना कि ब्राउन हो चुके थे मेरे प्याज तो हम केला डाल दिए हैं। केले को थोड़ी देर भूनेंगे, उसके बाद हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। तो ये मेरा होम मेड गरम मसाला है फ्रेंड, जो कि प्योर गरम मसाला है। इस मसाले को आप एक बार बना करके चार बना लीजिए तो चार महीने तक तो आराम से चल जाता है और घर का शुद्ध मसाला हो जाता है और हमारे पैसे भी बच जाते हैं। और इधर हम हल्दी डाल दिए थे, हल्दी भी मेरा घर का है जो कि थोड़ा सा डालने से ही एकदम अच्छा सा कलर आ जाता है और थोड़ा मतलब टेस्ट अकॉर्डिंग नमक नहीं डालना है, यहाँ पर थोड़ा नमक डालना है, उसके बाद हम आधा नमक ग्रेवी जब लगाएँगे तब डालेंगे। तो फ्रेंड्स इनको मसाले को डाल करके ना हमें ऐसे ही पाँच मिनट तक भुनना है। जब पाँच मिनट तक भुन लेंगे तो उसके बाद क्या करना है कि इसमें अपना जो वो पेस्ट आप बनाए थे ना, वो पेस्ट इसमें डाल देना है। तो इधर जो है कि देख लीजिए मेरा मतलब कि केला और मसाला सब अच्छी तरह से भुन गए हैं और केला इतना मतलब कि ताज़ा था तो इतना जल्दी गल गया ना कि फिफ्टी परसेंट तो यहीं पर मेरे केले पक गए। अब पूरा पंद्रह मिनट में मेरे केले की सब्ज़ी बन करके रेडी हो गई थी। तो फ्रेंड्स, ये नहीं है कि आपके यहाँ केले नहीं लगे हैं तो आप केले की सब्ज़ी नहीं बना सकते हैं। मार्केट से ख़रीद के ले आइए और एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा केले की सब्ज़ी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर अपना वो पी सॉरी जो पेस्ट आप बनाए थे ना, उन्हें भी डाल करके हमें थोड़ी देर तक भुनना है। और वो भी ढक ढक करके ही भुनेंगे। ढक ढक करके भुनने से क्या होता है ना कि हमारा जो मसाला की खुशबू होती है वो बाहर नहीं उड़ती, वो हमारे सब्जियों में ही घुल मिल जाती हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ हम जो पेस्ट डालने के बाद भी मेरी सब्ज़ी एकदम अच्छे से मतलब कि भुन गई थी। तो जो मिक्सर जार में जो थोड़ा बहुत मसाले लगे थे इधर उधर तो उनको भी पानी डाल करके मैं अपना निकाल ली हूँ। वेस्ट क्यों करे कोई चीज़? तो यहाँ पर पा मतलब पानी डाल, थोड़ा सा पानी डालने के बाद भी अभी हम सब्जियों को भूनेंगे। फ्रेंड सब्ज़ी तो मेरी भुनते भुनते ही हो गई थी एकदम। तो यहाँ पर जो मेरी सब्ज़ी एकदम अच्छे से भुन करके रेडी हो गई है। आप चाहे तो ऐसे भी सब्ज़ी को खा सकते हैं। अगर कहीं आपको टिफ़िन वगैरह में ले जाना है ना तो बस यहीं पर अपने टेस्ट अकॉर्डिंग नमक रख, डाल लीजिए और पानी वगैरह कुछ ऐड मत करिए। आपकी सब्ज़ी यहाँ पर भी रेडी हो गई है और ग्रेवी लगाना है तो आप ग्रेवी लगाइए जितना आपको ग्रेवी लगाना है। तो फ्रेंड्स, इसमें पानी जो है ना कि जब आप गैस बंद करेंगे कि हाँ अब मेरी ग्रेवी हो गई है तो क्या होता है कि केला जो है ना कि पानी वो भी पीता है, केला भी पीता है तो आपकी जैसे आपकी सब्ज़ी ठंडी होगी ना तो केला जो है कि वो केले की ग्रेवी एकदम गाढ़ी गाढ़ी सी हो जाती है। तो यहाँ पर हम पानी थोड़ा सा ज़्यादा डाले हैं क्योंकि मुझे ग्रेवी वाली सब्ज़ी खानी है एकदम। तो और नमक भी अपने टेस्ट अकॉर्डिंग यहाँ पर डाल लीजिएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो है ना कि हम सब्ज़ी में पानी डाल दिए हैं तो मेरी आदत है कि मैं सब्जियों में हमेशा गर्म ही पानी डालती हूँ। माइक्रोवेव है, एक मिनट के लिए पानी रखती हूँ, गर्म हो जाता है। तो यहाँ देख लीजिए मेरी ग्रेवी सब्ज़ी एकदम मेरा बन करके रेडी है और ये सब्ज़ी जो है ना कि अभी और गाढ़ी हो जाएगी जब ठंडी होगी। तो फ्रेंड्स हमेशा थोड़ा सा मतलब कि पानी ज़्यादा रहे तभी गैस बंद करिएगा, अगर ग्रेवी वाली खानी है तो। देख रहे हैं मेरा केला कितना मतलब ईज़िली एकदम फूट गया, बिना दम मतलब कोई भी दम भी नहीं लगाए हैं, एकदम मतलब एकदम घुल मतलब खिला खिला सा केले की सब्ज़ी बनी थी।
फ्रेंड्स, बन गई मेरी केले की सब्ज़ी, बिल्कुल सॉफ्ट और मलाई जैसी। तो अगर आपके यहाँ भी इस तरह से केले का पेड़ लगा हो, उसमें केले लगे हो तो एक बार ये सब्ज़ी ट्राई करना तो बनता है। तो फ्रेंड्स, ये जो छोटे वाले केले होते हैं ना, जैसे मैंने तोड़े हैं तो इसकी सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनती है। और जो मार्केट में आते हैं वो तो बासी बासी से होते हैं, पर ये ताजे वाले के तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो ठीक है फ्रेंड्स, अगर आपको आज की मेरी वीडियो पसंद आती है तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।
सो फ्रेंड्स चलिए थोड़ी सी प्लेटिंग भी करके आपको दिखा देते हैं सब्जियों का लुक। तो फ्रेंड्स अगर केले की सब्ज़ी में घी डाल देंगे ना तो और भी ज़्यादा टेस्ट बढ़ जाता है, पर घी ऑप्शनल अगर आप नहीं खाते होंगे तो नहीं डालिएगा। तो देख लीजिए सब्ज़ी और चख लीजिए मेरी सब्ज़ी और रोटी। तो फ्रेंड्स लुक वाइज भी बताइएगा कि कैसा लग रहा है। तो लीजिए आप लोग भी एक मतलब कि थोड़ा सा आप लोग भी चख लीजिए, देख कि कैसा लग रहा है, तभी तो फिर बनाएंगे ना, लुक अच्छा रहेगा तभी तो बनाएंगे। तो फ्रेंड्स सब्ज़ी सच में बहुत।